तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा पावरफुल strategy देने वाला हूं जिसका इस्तेमाल करके आप लिटरली नोट छापने वाले हो। अगर आप इस strategy को समझ लिए तो फिर समझो आपको मार्केट में सक्सेस का राज पता चल गया। ये strategy में आप पता लगा सकते हो कि कब म्यूचुअल फंड वाला किसी स्टॉक में एंटर कर रहा है, कब कोई बड़ा एच एन आई या फिर F I I D I I लोग एंट्री करते हैं स्टॉक में, और वो जगह पे आप उनके साथ एंट्री कर सकते हो और आपका स्टॉप लॉस भी हिट नहीं होगा। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो तो सपने में जितना नहीं सोचा उससे ज्यादा मिलेगा, बट इन्वेस्टमेंट के लिए अगर स्टॉक ढूंढ रहे हो, स्विंग ट्रेड के लिए स्टॉक ढूंढ रहे हो, ये जबरदस्त पावरफुल strategy आपको हर जगह पे हेल्प करेगा और आप इस strategy की मदद से अच्छा खासा अमाउंट स्टॉक मार्केट में कमा सकते हो। स्क्रीन पे इसको डिटेल में समझेंगे, एनालिसिस करेंगे इस strategy का कि काम क्यों करता है, क्योंकि आपको पता होना जरूरी है कि strategy अगर काम करेगा तो क्यों करेगा, उसके पीछे कोई साइंस होना चाहिए। समझना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि strategy के पीछे का साइकोलॉजी क्या है, साइंस क्या है। अगर आप समझ गए then आप खुद ही strategy का फायदा उठा सकते हो। तो पेन ले लिया है, पेन टैब हाथ में है, एकदम बिल्कुल जीरो से आपको बताऊंगा। चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पर आप इसको डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। अब हम लोगों का जो टारगेट है वो टारगेट क्या है? पहला टारगेट कि हम लोगों को पता चल जाए कि म्यूचुअल फंड वाला स्टॉक कहां बाय कर रहा है। अब अगर इस सवाल का आपको जवाब ढूंढना है तो इसका जवाब आपको कैसे मिलेगा? वो लोग कहां बाय करेंगे जहां पे उन लोगों को सबसे ज्यादा क्वांटिटी मिलेगा, वो अभी बताने वाला हूं, क्योंकि वो दस क्वांटिटी या दो सौ क्वांटिटी तो लेने वाले नहीं है। अगर किसी स्टॉक को उनको उठाना है तो मार्केट में प्रॉपर क्वांटिटी तो हो, वरना ये अडानी वाला हाल होगा कि मार्केट में 25% ही फ्लोट है और थोड़ा सा भी स्टॉक ऊपर जाएगा तो इतना ज्यादा पुल अप हो जाएगा कि वापस से एंटर करना उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए जो उनका पहला क्राइटेरिया होता है कि वो स्टॉक वहां बाय करना चाहते हैं जहां पे अगर वो अपना बाय ऑर्डर प्लेस करे तो लिक्विडिटी हो मार्केट में, ताकि एक अच्छा खासा क्वांटिटी वो वहां पे एक्यूमुलेट कर सके विदाउट प्राइस बहुत ज्यादा हाई हुए। दूसरा, लिक्विडिटी अवेलेबिलिटी होना चाहिए मार्केट में। तीसरा चीज क्या है, स्टॉक थोड़ा अच्छा होना चाहिए, अदरवाइज वो आईबुल हाउसिंग फाइनेंस या फिर धनी टाइप के कंपनी में तो इन्वेस्ट करेंगे नहीं। ये सवाल जब आप पूछोगे अपने आप से कि म्यूचुअल फंड वाला स्टॉक कहां बाय करता है, तो आपको समझ में आएगा कि जहां उसका पूरा सिचुएशन बनेगा बाय करने का वहीं ना बाय कर सकता है भैया। अगर उसका पूरा strategy हर चीज उसके अलाइन नहीं हुआ उसके साथ तो वो बाय ही नहीं कर सकता है। तो इसीलिए जो हम लोगों का strategy है, जिसमें मैं आपको तीन स्टॉक भी विथ एग्जाम्पल आप यहाँ देख सकते हो, बीओबी, आईटीसी, एचडीएफसी बैंक, कि कैसे एक म्यूचुअल फंड या फिर बड़ा इन्वेस्टर घुसता है, स्मार्ट मनी कहां एंटर करता है, वो चीज आप फाइंड आउट करके उस चीज का फायदा उठा सकते हो, ये बताने वाला हूं। अब दिक्कत ये है कि रिटेलर के हाथ में स्टॉक्स पड़ा हुआ है, उन्हें बाय करना है बैंक ऑफ बड़ौदा, लेकिन बैंक ऑफ बड़ौदा का बहुत सारा स्टॉक रिटेलर बाय करके बैठे हुए हैं। तो वो मार्केट में कुछ ऐसा ट्रैप बिठाएंगे कि ये जो रिटेलर है ये अपना पोजीशन छोड़ दें, ये पोजीशन में वो लोग एंट्री करें। देखो स्टॉक्स लिमिटेड है मार्केट में, मान लो पचास हजार क्वांटिटी किसी स्टॉक का अवेलेबल है, तो उस सिचुएशन में वो चाहता है कि रिटेलर, अगर आप गलती से एक अच्छा कंपनी बाय भी कर लिए हो तो वो आपको निकाल देगा। वो चाहेगा कि आप पैसा मत कमाओ, और यही मार्केट में होता है। जब भी, भी कोई कंपनी चलने वाला होता है, ठीक उससे पहले रिटेलर उस स्टॉक से बाहर हो जाते हैं, और ऐसा नॉर्मली नहीं होता है, ऐसा जाल बिछाया जाता है मार्केट में। अब देखो पहला एग्जांपल हम लोगों का बीओबी, तो आपको जो मैं strategy बताने वाला हूं वहां पे आपको यहां पे एंट्री मिलेगा, और ये प्राइस कितना दिख रहा है आपको, 90 का प्राइस दिख रहा है। यहां से ये प्राइस ऑलमोस्ट 150 रुपीज तक गया है, यानी कि टोटल सिक्सटी रुपीज आपका स्टॉक मूव किया है और स्टॉप लॉस अगर बात किया जाए तो 50 पैसा का भी स्टॉप लॉस नहीं था, यानी कि वन इस टू हंड्रेड। आप बोलोगे कैसे एंटर दिला सकता हूँ, ये लाइन क्या है भैया, मुझे समझ नहीं आ रहा है, आप तो फालतू की बातें कर रहे हो यहाँ पे, ऐसे ही नहीं बोला है नोट छापने का मशीन। देखो अब ध्यान से, ये आपका जो कैंडल है ये कितना मिनट का कैंडल आप देख रहे हो यहाँ फाइव मिनट का कैंडल है। बट अगर इसी चीज को आप थोड़ा बड़ा टाइम फ्रेम में ले जाओ, अब कितना मिनट का कैंडल है ये, वन आवर का। थोड़ा थोड़ा पिक्चर क्लियर हो रहा है कि इस लाइन को जैसे ही ब्रेक किया और उसके बाद से चलना शुरू हो गया स्टॉक। पर आप बोलेगा भैया ये लाइन पता कैसे चलेगा कि ये लाइन कहाँ है, ये लाइन आप कैसे ड्रॉ कर दिए, सारा पिक्चर आपके सामने में खुल चुका है। तो देखो अब जाके रास्ता आपको क्लियर दिख रहा है कि यहाँ पॉइंट, यहाँ पॉइंट, ये लाइन यहाँ से बना था और ये ब्रेकडाउन हुआ। और ये कितना का चार्ट है, ये भी वन आवर का चार्ट है। लेकिन अगर इसको हम वन डे कैंडल पे ले जाएं तो जो पिक्चर क्लियर होगा वो नेक्स्ट लेवल पिक्चर क्लियर होगा। कैसे, ये जो डेट है ये करीब जनवरी का डेट है। अब यहाँ क्या रेट था, 91। यहाँ से प्राइस जो है करीब करीब कहां तक गया, 120 तक गया। अब देखो जब एक छोटा सा रैली मिलता है स्टॉक में तो लोगों को क्या होता है, fear of missing out, FOMO आता है कि यार नब्बे रुपए में नहीं खरीद पाया स्टॉक, नब्बे में खरीद लेता तो आज जबरदस्त पैसा बनता। तो सबका टारगेट क्या होता है कि नब्बे आएगा स्टॉक तो मैं बाय कर लूंगा। मार्केट करता भी वैसा है, ले भैया फिर से नब्बे ला दिया। लेकिन होता क्या है ना कि यहाँ पे फिर से फियर ट्रिगर हो जाता है लोगों का कि क्या पता गिर जाए, क्या पता ब्रेकडाउन हो जाए, तो वो यहाँ पे भी बाय नहीं करते हैं। यहाँ पे सिर्फ स्मार्ट मनी बाय कर पाते हैं, लेकिन यहाँ पे रिटेलर फंसते हैं। मान लो इस पॉइंट तक उसको पचास हजार का लॉस दिख रहा है, पचास हजार का लॉस देखने का उनको आदत हो चुका है, क्योंकि पचास हजार का लॉस जैसे ही दिखा मार्केट फिर से बाउंस बैक। इस बार फिर वो दस हजार का प्रॉफिट तक देख लिया या पचास हजार का प्रॉफिट फिर से देखे। यहाँ वाले लोगों का भी पोजीशन ब्रेक इवन में आया, यहाँ वाले लोगों का भी पोजीशन प्रॉफिट में गया, यहाँ तक खरीदने वाले लोगों को प्रॉफिट दिख गया। यहाँ पे कुछ लोग इस सिचुएशन में भी बाय कर लेते हैं, जितना ज्यादा कैंडल आपको दिख रहा है उतना ज्यादा बाइंग ऑर्डर, सेलिंग ऑर्डर। और मार्केट एक बार जब उनको होप देता है कि ले भैया मैं ऊपर जा रहा हूँ, और फिर से नीचे आना शुरू कर देता है। आखिरी उम्मीद लोगों का रहता है कि भैया मैं अब टाइम पास नहीं कर पाऊंगा, अगर ये वाला पॉइंट ब्रेक हो जाता है इसका मतलब है कि ये स्टॉक टाइम पास कर रहा है, लॉस ज्यादा बढ़ सकता है। सबका आखिरी उम्मीद रहता है कि पचास हजार के लॉस से अगर ज्यादा लॉस उसको दिखा तो मैं एग्जिट कर जाऊंगा। और मार्केट करता क्या है, आपके साइकोलॉजी को पढ़ता है और उसी के अकॉर्डिंग एक्ट करता है। बड़े प्लेयर जानते हैं कि कहां आप अपना पोजीशन छोड़ोगे। अभी मैं आपको आईटीसी जब दिखाऊंगा तो दिमाग का दही हो जाएगा आपका कि भाई ऐसा क्या चल रहा है मार्केट में। और वो एग्जैक्टली यही स्टॉप लॉस आपका हिट कराते हैं यहाँ पे और आपका पोजीशन पेशेंस टेस्ट कर लेते हैं। आखिरी जहां आपका हिम्मत टूटता है वहीं से स्टॉक फिर वापस से मूव करना शुरू कर देता है। अब कैसे एंटर करना है, कहां एग्जिट करना है, उसके पहले आप आईटीसी को देखो। वन टाइम, सेकेंड टाइम, लोग यहां खरीद के बैठे हैं, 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 यहां खरीद के, यहां खरीद के बैठे हैं। बहुत ज्यादा यहां से यहां तक मैं बाइंग ऑर्डर, सेलिंग ऑर्डर लगा हुआ था। अब सबका आखिरी उम्मीद यही रहता है कि भैया ये जो लक्ष्मण रेखा दिख रहा है दो सौ नौ रुपीस का, अगर स्टॉक इसको ब्रेक कर देता है तो इसका मतलब है कि ये नीचे चला जाएगा। कुछ लोग तो ये ब्रेकआउट देख के भी बाय कर लेते हैं। लक्ष्मण रेखा जैसे ही ब्रेक होगा उसका हिम्मत जो है तोड़ देगा। और देखो मार्केट कितना गंदा काम भी करता है कि ऐसा क्लोजिंग देगा मार्केट आपको ऐसा, और उसके अगले दिन आप कुछ सोच पाओ कि मार्केट में हुआ क्या, मार्केट में चल क्या रहा है, वो एक ग्रीन कैंडल बनाता है, फिर उसके बाद ग्रीन कैंडल बनाता है। आप जानते हो फिर से वापस से प्राइस आएगा, इस प्राइस में मैं लूंगा, सपोर्ट पे मैं बाय करूंगा, क्योंकि लोगों का आदत हो चुका है वो चीज देख के कि सपोर्ट ये है तो मैं सपोर्ट में ही बाय करूंगा। कल ही तो देखा था मैंने दो सौ नौ का प्राइस, मैं दो सौ पंद्रह में क्यों बाय करूं या बीस में क्यों बाय करूं, लेकिन मार्केट अगले दिन बीस जाएगा, उसके अगले दिन पच्चीस जाएगा, तीस जाएगा, आप सोच नहीं पाओगे और मार्केट उस रेंज से निकल जाएगा और आप एंटर नहीं कर पाओगे। मार्केट डायरेक्टली अगर यहां से ऊपर चलना शुरू कर देता है ना तो रिटेलर एंटर कर जाता है, लेकिन रिटेलर का हिम्मत तोड़ के कहां तक जाएगा मार्केट, एग्जैक्ट उसी पॉइंट तक जहां पे सबसे ज्यादा एसएल लगा हुआ है। अब देखो आपको क्या बताया था कि वो एक तो जो बैंक ऑफ बड़ौदा हो या आईटीसी हो, क्या ये सब, ये सब एक अच्छा कंपनी है जहां पे म्यूचुअल फंड या फिर जो बड़े इन्वेस्टर हैं उनका इंटरेस्ट रहता है। लेकिन अब वो यहाँ पे बाय नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे उतना ज्यादा क्वांटिटी नहीं अवेलेबल है। यहाँ पे लोग अपना पोजीशन छोड़ने के लिए रेडी रहते हैं, रिटेलर यहाँ पे एग्जिट करने के लिए रेडी रहते हैं। मान के चलो अगर यहाँ पे किसी का दस हजार क्वांटिटी स्टॉप लॉस लगा होगा तो यहाँ पे सीधे एक लाख क्वांटिटी का स्टॉप लॉस ऑर्डर पड़ा हुआ मिलता है, क्योंकि लोगों का आखिरी उम्मीद रहता है ये, और वही स्टॉप लॉस ऑर्डर उनका बाइंग ऑर्डर रहता है। क्योंकि आप अगर स्टॉप लॉस आपका हिट हो रहा है तो जाहिर सा सिंपल सा बात है कि आप एग्जिट कर गए, आपका एक स्टॉप लॉस ऑर्डर होगा सपोर्ट के नीचे, और अगर आपका सपोर्ट के नीचे स्टॉप लॉस ऑर्डर है तो कोई तो उस स्टॉप लॉस को बाय कर रहा है ना, किसी का तो बाइंग ऑर्डर है। तो अगर आप सेल कर रहे हो तो क्या रिटेलर बाय कर रहा है वहां पे? रिटेलर इतना समझदार कि वो यहाँ पे आके बाय करेगा? रिटेलर तो यहाँ पे सेल करेंगे ना, यहाँ कौन बाय करता है? यहाँ पे बाय करेंगे म्यूचुअल फंड वाले, यहाँ पे बाय करेंगे बड़े बड़े F I I, D I I, और उसके बाद लगातार बाय करते हुए जाएंगे, क्योंकि आप एंटर ना कर सको, आपको कुछ समझ में जब तक आएगा प्राइस आपके हाथ से निकल जाएगा। देखो अब पांच मिनट का कैंडल इसी स्टॉक में उसी डेट का क्या करता है मार्केट, देख लो, समझ में आ जाएगा आपको। इंट्राडे में भी ऐसा चीज बनाता है मार्केट, ऐसे लगाने का पूरा प्रॉपर जगह देगा कि ले भैया तुम अपना ऐसे लगाओ तो उसके बाद मैं दिखाता हूं ना, और आप अपना एसएल लगाओगे वो एसएल हिट करेगा, और अगले दिन से क्या होगा तो देखो consistent green candle, green candle, green candle. आप कुछ सोचोगे तब तक आपके औकात से प्राइस निकल चुका होगा। तो ये नोट छापने का मशीन को यूज कैसे करना है, सिंपल है। आपको पहला चीज देखना है ट्रेंड। ट्रेंड देखना है कि स्टॉक जो होना चाहिए वो ऑलरेडी बुलिश होना चाहिए पहले से ही। अगर मैं बीओबी का बात करूं या आईटीसी का बात करूं, क्या इससे पहले ये पूरा स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड में था? नहीं, ये स्टॉक ऊपर जा रहा था, यहां से यहां तक एक बार ऊपर गया। जब एक बार ट्रेंड बदल रहा है मार्केट, आपको पता चल गया कि मार्केट जो है ट्रेंड शिफ्ट कर चुका है। आईटीसी भी देख लो क्या हुआ था, उससे पहले काफी ज्यादा बुलिशनेस स्टॉक में था। तो हम लोगों को सबसे पहले डरना नहीं है कि हम लोग ट्रेंड के खिलाफ हैं, हम लोग ट्रेंड के खिलाफ नहीं है, हम लोग ट्रेंड के साथ हैं। भले हम लोग उल्टा समय में ट्रेड ले रहे हैं, क्योंकि वॉरेन बफेट का एक कोट था, आप लोगों ने भी पढ़ा होगा कि be fearful when others are greedy and be greedy when others are fearful. हम लोग क्या कर रहे हैं, जब सबसे ज्यादा डर का माहौल है मार्केट में, वहां पे जाके हिम्मत दिखा रहे विथ स्टॉप लॉस। तो अगर हम लोगों के पास स्टॉप लॉस है तो फिर हिम्मत का क्या बात भैया, हम लोग तो प्रॉपर ट्रेडिंग कर रहे हैं ना। तो सबसे पहले हम लोगों को ट्रेंडिंग स्टॉक ढूंढना है, दूसरा बढ़िया स्टॉक ढूंढना है, ए प्लस कंपनीज ढूंढनी है जो कि म्यूचुअल फंड के रडार में हो। आप जाके धनी स्टॉक बोलोगे कि मैं बाय करूंगा और ये सेटअप बन रहा है, वहां जाके स्टॉक में एंटर करूंगा, आईबुल हाउसिंग फाइनेंस में जाके एंटर करूंगा मैं, या फिर कोई ऐसा स्टॉक जो कि बहुत नीचे गिर रहा है, अडानी में जाके स्टॉक में अभी एंट्री करूंगा। नहीं करना है वहां पे, आपको वही स्टॉक में एंट्री करना है जो म्यूचुअल फंड के रडार में रहता है, जिसमें म्यूचुअल फंड इन्वेस्ट करते हैं। निफ्टी फिफ्टी या फिर निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में बढ़िया कंपनीज जाके देख सकते हो आप, थोड़ा रिसर्च करना पड़ता है, कर लोगे। अब सपोर्ट एरिया ड्रॉ करके रखना है, हम लोगों को पता लगाना है कि कहां से मार्केट बार बार मूव कर रहा है, और एक लाइन जो कि आपको ड्रॉ कर लेना है कि ये जो है ये सपोर्ट एरिया है। इस सपोर्ट एरिया का अगर ब्रेकडाउन आता है तब मैं वेट करूंगा तब तक जब तक कि मान लो स्टॉक ऐसे करके ब्रेक हो गया और एक अच्छा ग्रीन कैंडल से यहां पे अगर क्लोजिंग दे देता है तब मैं एंटर करूंगा, अदरवाइज हो सकता है ये ब्रेकडाउन हो जाए, नो मैटर क्या मतलब है। तो यहां पे जब रिवर्सल का पहला साइन मिलेगा आपको मार्केट बताएगा कि स्टॉप लॉस आपका क्या होगा। यहां पे भी देख लो मार्केट क्या बता रहा है, स्टॉप लॉस दे रहा है कि नहीं दे रहा है आपको। अगर यही चीज को दिखाऊं मैं आपको छोटे से कैंडल पे, देखो क्लियरली दे रहा है। ये क्या है, ये आपका एंट्री है और ये आपका स्टॉप लॉस है, या फिर ये भी कैंडल आप एंट्री के तौर पे देख सकते हो, ये आपका स्टॉप लॉस है। हर स्टॉक में अगर बीओबी का भी बात करूं तो पांच मिनट कैंडल पे देख लो आप, वही टाइप का आपको एंट्री मिलेगा। देखो जैसे एरिया का ब्रेकडाउन आया, एक ग्रीन कैंडल, यहां एंट्री है, ये आपका स्टॉप लॉस है, सिंपल। अब बात क्या आ रहा है कि ये नॉर्मल एसएल नहीं है, ये एसएल एक बार हंट हो चुका है। अगर ये एसएल दोबारा हिट हो रहा है तो इसका मतलब है ट्रेड नहीं चलने वाला है। नेक्स्ट चीज क्या है, कैंडल बुलिश कैंडल का क्लोजिंग होना इंपॉर्टेंट है। अब उसके नेक्स्ट डे भी बहुत इंपॉर्टेंट डे हो जाता है। एक सेटअप मिला आपको, आपने चार सौ पांच रुपए में स्टॉक आज बाय किया, चार सौ दो रुपए इसके स्टॉप लॉस के साथ, कल स्टॉक चार सौ आठ में खुलता है, ग्रीन, सो नहीं जाना है, हो सकता है कल चार सौ आठ से वो नीचे गिर जाए। आपको अगले दिन भी सीडीएसएल पिन वगैरह डाल के अपना रेडी रहना है स्टॉप लॉस लगा के चार सौ दो का, कि अगर ये स्टॉप लॉस हिट होता है तो मैं कल भी निकल जाऊंगा। लेकिन अगर मार्केट में सच में स्टॉप लॉस हंटिंग हुआ है तो आपको मौका नहीं देगा, वो बस ऊपर ही जाएगा उसके बाद, और खतरनाक ऊपर जाएगा ना। आपको साइडवेज मार्केट से परेशानी होगा, क्योंकि मार्केट अगर इसके बाद अगर ऊपर जाएगा तो फिर लगातार ऊपर जाएगा। नहीं आपको टेंशन लेना है स्टॉप लॉस आपका हंट होने का, क्योंकि आपका स्टॉप लॉस हंटिंग ही strategy है। अब कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स है वो आपको फॉलो करना ही पड़ेगा अगर आप इस चीज में पैसा कमाना चाहते हो, इस नोट छापने के मशीन का यूज करना चाहते हो। पहला, strict stop loss pre defined. देखो जब मैं आपको पूरा स्टॉप लॉस बता रहा हूं कि इतना क्लियरली आपको स्टॉप लॉस मिलेगा, यहां आपको क्लियर एंट्री मिलेगा स्टॉप लॉस, यहां पे आपको क्लियर स्टॉप लॉस मिलेगा, यहां पे आपको क्लियर स्टॉप लॉस मिलेगा, तो फिर आप स्टॉप लॉस को लगाओगे क्यों नहीं? जब आपके पास एक क्लियर स्टॉप लॉस है तो इस स्टॉप लॉस को यूज करो। और स्टॉप लॉस अगर हिट होता है यानी कि आपका ट्रेड नहीं चला, लेकिन अगर ट्रेड चलना होगा तो स्टॉप लॉस हंट नहीं होने वाला है। दूसरा, no re entry again and again. आपको एक एंट्री लेना है, एक ही एंट्री लेना है, लेकिन जबरदस्त एंट्री लेना है। उसके लिए हो सकता है आपको 25 दिन वेट करना पड़े। 25 दिन में एक ट्रेड मिलेगा, लेकिन वो ट्रेड 25 दिन अगर लगातार भी ट्रेड करते तो इतना पैसा नहीं कमा पाओगे जितना ये एक ट्रेड आपको कमा के देगा। लेकिन उसके लिए क्या करना होगा, पेशेंसली वेट करना होगा तब तक जब तक एग्जैक्ट सेटअप बन नहीं जाता। सेटअप सिंपल है। तीसरा, जब सेटअप बनेगा, चूंकि आपका स्टॉप लॉस दो रुपये दस रुपये, मतलब एक परसेंट का भी स्टॉप लॉस अगर परसेंटेज में बताऊं तो नहीं रहेगा, पॉइंट फाइव परसेंट का स्टॉप लॉस रहेगा। उस सिचुएशन में आप जाके अगर मान लो आपके पास पचास हजार है तो आप पांच हजार का स्टॉक खरीदोगे तो नहीं चलने वाला है। आपको अच्छा खासा क्वांटिटी के साथ स्टॉक में एंटर करना है ताकि अगर प्रॉफिट दे तो जबरदस्त प्रॉफिट हो। एक ट्रेड चलेगा आपका दस ट्रेड का प्रॉफिट एक ट्रेड निकाल के देगा। एक बार अगर होल्डिंग के लिए आपको स्टॉक मिल गया, बार बार सोचना भी नहीं पड़ेगा। वो एंट्री बेस्ट एंट्री होगा पूरे उस स्टॉक का, उससे अच्छा एंट्री और कोई ले भी नहीं सकता उस स्टॉक में। आपको हर बार सेम क्वांटिटी लेना है। मान लो आपको बीओबी में मिलता तो बीओबी में आप पचास हजार का स्टॉक खरीद लोगे, आईटीसी में आप पांच हजार का लोगे, और कोई स्टॉक अगर फेल हो गया उसमें पांच लाख खरीद लिए तो क्या होगा कि जो स्टॉक आपका नहीं चला वो लॉस हो जाएगा। इसलिए सेम टाइप के फंड का इस्तेमाल करना है। ट्रेड डेली नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि स्टॉक्स लिमिटेड है, घटिया स्टॉक्स में आपको एंट्री करने मैं ही नहीं बता रहा हूं। कुछ स्टॉक्स आपको पहले से साइन देना शुरू कर जाएगा कि ये आने वाला है आपका सेटअप, आने वाला है आपका सेटअप, बस वेट करना। हाँ, सपोर्ट पे बाय नहीं करना दोस्त, क्योंकि सपोर्ट पे बाय करने के चक्कर में आप फंस सकते हो, क्योंकि वहां से ब्रेकडाउन आ सकता है, आपको मार्केट ट्रैप कर सकता है। इसलिए पहले मार्केट को ट्रैप होने दो, उसके बाद एंटर करना है। ये सारा चीज आप यूज करो, ऐसा हो नहीं सकता है कि आप पैसा नहीं कमाओगे मार्केट में। पैसे देके भी ऐसा सेटअप मार्केट में सीख लोगे, इसका कोई गारंटी नहीं है। इसलिए वीडियो को लाइक कर दो अगर वैल्यू मिला है आपको वीडियो में। दूसरी बात, मैंने आपको सेटअप बताया, साथ ही आपको क्यों काम करेगा सेटअप वो भी बताया, क्योंकि आप सिर्फ रटा रटाया सेटअप में आपको बता दूंगा एम ए क्रॉसओवर या ये क्रॉसओवर वो क्रॉसओवर, क्या सीखोगे भाई, कुछ नहीं सीख पाओगे। इसलिए सेटअप वो होना चाहिए जो सेटअप का साइंस आपको समझ में आए। सब्सक्राइब करो, वीडियो शेयर करो अपने शेयर मार्केट वाले फ्रेंड में। थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए।